तो लिखा हुआ है म्यूचुअल फंड जो होता है एक पूल ऑफ फंड होता है, ठीक है, जो क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी से आता है। तो इन्होंने कहा कि जैसे आठ दस इन्वेस्टर हैं तो हर इन्वेस्टर क्या करता है, म्यूचुअल फंड कंपनी को थोड़े थोड़े पैसे लगाता है। ये म्यूचुअल फंड कंपनी क्या करती है, इन पैसों को अपनी सही जगह पे जहाँ इनको सही लगता है, ये बहुत प्रोफेशनल बॉडीज़ होती हैं, तो प्रोफेशनल लोग यहाँ बैठे होते हैं, इनको पता है कहाँ पैसे लगाने कहाँ पैसे नहीं लगाने, और डाइवर्सिफाइड सेक्टर में लगाते हैं। कुछ एफडीज़ में लगा दिया, कुछ सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट में लगा दिया, कुछ गवर्नमेंट में लगा दिया, जिससे ऐसा नहीं कि लॉस नहीं होता म्यूचुअल फंड में, हो सकता है उसमें भी, ठीक है, वो तो शेयर मार्केट की बात चलने लगेगी, वो अलग ही कॉन्सेप्ट है, उस पर नहीं जाना इतना। तो ये लोग क्या करते हैं, अपना इन सबका इन्वेस्टर का पैसा लेके इस पैसे को जहाँ इनको सही लगता है वहाँ लगाते हैं। कभी इनका दिमाग सही काम करता है, ज़्यादा कमवा देते हैं इन्वेस्टर को, कभी इनका दिमाग खराब हो जाता है, ऊपर लुटवा देते हैं। ज़्यादातर मामलों में ऐसी जगह इन्वेस्ट करते हैं जहाँ थोड़ा सा सेफ रहता है माहौल, थोड़ा रिस्क वेस्क लेते हैं एक दो चार इन्वेस्टमेंट में, वो सब करते हैं अपना कलाकारी। और फिर इससे जो पैसा कमाया जाता है उससे म्यूचुअल फंड कंपनी के जो पहले खर्चे वर्चे होंगे, जो सैलरीज होंगी लोगों की, वो दी जाएगी। उसके बाद जो बचेगा वो इन्वेस्टर को एज अ रिटर्न दे दिया जाता है, ठीक है, as a dividend. Mutual fund company से भी आपको क्या मिलता है, डिविडेंड या इंटरेस्ट मिलता है। और यहाँ पे जो अलॉट होते हैं वो यूनिट अलॉट होते हैं म्यूचुअल फंड के। क्या अलॉट होता है इन्वेस्टर को? म्यूचुअल फंड में यूनिट अलॉट होते हैं, कोई शेयर डिवेंचर नहीं। म्यूचुअल फंड कंपनी शेयर खरीदेगी, वो अपने पास रखेगी और यूनिट के आधार पे आपको देगी। तो आपको मिलेंगे म्यूचुअल फंड कंपनी के यूनिट्स, ना कि शेयर। तो यहाँ शेयर्स वर्ड नहीं बोला जाएगा, यहाँ यूनिट वर्ड बोला जाएगा, ठीक है। तो इस टेक्नोलॉजी पे काम करता है आपका म्यूचुअल फंड कंपनी वगैरह जो है। अब इसके अंदर क्या करना है, किस तरीके से डील करना है, क्या-क्या चीज़ें आएंगी, वो समझना है हम लोग को। देखो इतने टाइप के म्यूचुअल फंड हैं, क्लासिफिकेशन देखो तो बहुत सारा है, ठीक है। ऑपरेशन के आधार पर बात करें तो ओपन एंडेड है, क्लोज एंडेड है, इंटरनल फंड है। इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव के आधार पर बात करें तो ग्रोथ है, बैलेंस है, इनकम फंड है, मनी मार्केट है, गिफ्ट फंड है, फ्लोटिंग रेट है, सब लिखे हुए हैं। उनके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए यहाँ से पढ़ सकते हो। प्रैक्टिकल क्वेश्चनों में इनका कोई योगदान नहीं, आपको थ्योरी ज़्यादा अच्छी लगती है आप पढ़ सकते हो, यहाँ से रीड कर सकते हो। तो इस पहले वाले ब्लॉक में तो केवल थ्योरी थ्योरी लगाया है, ठीक है।
अब इसमें कैसे कैसे यहाँ क्वेश्चन बन रहे हैं वो एक बार ये क्वेश्चन जरूर पढ़ लेना, हो सकता कोनो टिपिया के दे दे वहाँ एग्जाम में, समझ रहे हो। तो ये चारों क्वेश्चन जरूर रीड कर लेना। जैसे इन्होंने तो बताया है कि वाई कैन कैन इतना इतना, तो शुरुआत की थ्योरी पढ़ोगे तो समझ में आएगा। फिर यहाँ रेगुलेशन लिखा है कि म्यूचुअल फंड का एस्टैब्लिशमेंट कैसे हुआ, सेबी रेगुलेशन के आधार पे काम करता है, स्पॉन्सर्स का क्या मतलब होता है, ट्रस्ट क्या है इसमें, कैसे कैसे म्यूचुअल फंड एक्ट बनाया गया है, ठीक है, सर्टिफिकेट कैसे ग्रांट होता है, ये सब क्राइटेरिया लिखे हुए हैं। तो इनसे कुछ थ्योरी पूछी जा सकती है, हम ये नहीं कहते कि थ्योरी बिल्कुल नहीं आएगी, थ्योरी पूछी जा सकती है, तो आपको खुद से ही सब पढ़नी पड़ेगी। अब आते हैं हम इसके प्रैक्टिकल पार्ट में, ठीक है। अब म्यूचुअल फंड में क्या होता है, जैसे आप शेयर के एक दाम निकाल रहे थे, वैसे म्यूचुअल फंड कंपनी के यूनिट्स की एक एनएवी होती है। जैसे शेयर में आप बोलते हो शेयर का ये प्राइस है, मार्केट प्राइस है, करंट मार्केट प्राइस है, फ्यूचर प्राइस है, वैसे यहाँ म्यूचुअल फंड का जो प्राइस होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, एनएवी। कहते हैं एनएवी क्या चल रही, यानी कहते हैं प्राइस क्या चल रहा है। उसी चीज का यहाँ नाम क्या होगा, एनएवी। जैसे शेयर्स में number of share, number of debenture होते हैं, वैसे यहाँ नंबर ऑफ यूनिट होते हैं। तो सबसे पहले आपको एनएवी निकालनी होती है। एनएवी का फुल फॉर्म है net asset value. Net asset तुम जानते ही हो कि नेट एसेट क्या होती है भाई, सारी एसेट में से आउटसाइडर लायबिलिटी माइनस कर दो। अब म्यूचुअल फंड कंपनी के पास एसेट कौन सी होंगी? म्यूचुअल फंड कंपनी के पास कोई अगर फिक्स एसेट वगैरह है तो वो तो उसकी एसेट है ही है, और म्यूचुअल फंड कंपनी ने जो शेयर डिबेंचर बॉन्ड खरीद रखे हैं लोगों के बिहाफ पे, वो भी तो कंपनी की एसेट ही है भाई। कंपनी क्या करती है, मान लो मैं म्यूचुअल फंड कंपनी हूँ, तुम लोग से पैसा लेंगे, मान लो एक एक लाख रुपए सबने लगाया, तो हम खरीदेंगे अपनी कंपनी में क्या, शेयर डिबेंचर बॉन्ड, तो कंपनी के बैलेंस शीट में कहाँ दिखेंगे, एसेट साइड दिखेंगे। तो जो भी इन्वेस्टमेंट परचेज कर रखा है म्यूचुअल फंड कंपनी की, वो भी क्या हो जाती है, म्यूचुअल फंड कंपनी की संपत्ति हो जाती है, एसेट हो जाती है। कुछ पैसा भी पड़ा होगा अकाउंट के अंदर, जो कैश वगैरह होगा वो भी एसेट है। तो इस तरीके के एसेट होंगी। कुछ लायबिलिटीज वगैरह अगर होंगी तो माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपका नेट एसेट, और नेट एसेट को नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दोगे तो क्या आ जाएगा आपका एनएवी पर यूनिट। तो एनएवी पर यूनिट का सिंपल फॉर्मूला है net asset divide by number of unit. और नेट एसेट कैसे निकलेगी, टोटल एसेट माइनस लायबिलिटी, ये आगे नेट एसेट, और इसको डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ यूनिट से तो क्या आ जाएगी आपकी एनएवी पर यूनिट। ज्यादातर सवालों में वही निकालना होगा जहां पे एनएवी का सवाल आएगा। तो एनएवी का देखो यहाँ फॉर्मूला बताइए, एनएवी पर यूनिट कैसे निकलेगा, net asset value of the पूरे fund divide by number of unit outstanding.
अब नेट एसेट में क्या क्या आएगा ये समझो। जो भी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं उनकी मार्केट वैल्यू, जो भी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं, जिस प्राइस पे इन्वेस्ट किया गया था उस पे नहीं लेते हम लोग, अभी क्या प्राइस चल रहा है वो लेते हैं। मान लो म्यूचुअल फंड कंपनी ने किसी के शेयर खरीदे थे एक हजार दस रुपए में, तो, तो दस ही हजार के दिख रहे होंगे, लेकिन नहीं, हम लोग जब एनएवी निकालेंगे तो करंट डेट की निकालेंगे तो उस दिन क्या प्राइस चल रहा है उसके हिसाब से निकालेंगे। तो इसलिए क्या करना है आपको, मार्केट वैल्यू लेनी है किसकी, जो भी इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं म्यूचुअल फंड की। रिसीवेबल जो पैसे प्राप्त होने हैं कहीं से इनको वो ले लोगे, कोई एक्रूड इनकम है, कोई इनकम प्राप्त होनी है तो वो भी ले लेंगे, कोई अदर एसेट है तो वो भी ले लेंगे। माइनस लायबिलिटी के नाम पे क्या हो सकता है, एक्रूड एक्सपेंसेस यानी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हो सकते हैं, कोई अमाउंट किसी को देना है वो, कोई और लायबिलिटी है तो वो। इस ढंग से आपका क्या निकल जाएगा, नेट एसेट निकल जाएगा। और इसी को डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ यूनिट से तो आ जाएगी आपकी क्या बेटा, एनएवी पर यूनिट। तो आओ इसका फॉर्मूला लिख लो फटाफट। सबसे पहले यहीं से शुरुआत होगी इसकी चैप्टर की, म्यूचुअल फंड थ्योरी। हर नई वाली बुक में क्या किया, थ्योरी कंटेंट पता नहीं कहाँ कहाँ से पेल दिए इसमें ला के, समझ लो सब में ही थ्योरी है, ठीक है। लेकिन तुम पेपर का अगर एनालिसिस करोगे तो इतनी थ्योरी नहीं आती, अगर पेपर का एनालिसिस करोगे तो इतनी थ्योरी नहीं आती जितना किताबों में लिखी। ऑलमोस्ट पूरा पेपर प्रैक्टिकल आता है, फिर भी दस बारह नंबर तक की थ्योरी आ सकती है कुल मिला के, दस बारह पंद्रह नंबर की। लेकिन वो पंद्रह नंबर की थ्योरी लेके कोई नहीं पास हो पाएगा, ऑप्शन में हटा देता है आदमी। फिर भी एक आध ऐसा फंस जाएगा ऑप्शन में ना हट पाए, समझ रहे हो? या तो इतना तैयार करो दस बारह नंबर के लिए, या जितने में दस बारह नंबर की थ्योरी तैयार होगी उतने में पचासी का प्रैक्टिकल तैयार हो जाएगा। आपकी अपनी चॉइस, बात समझ रहे हो? ये तो मैटर ऑफ चॉइस है। हाँ बेटा, तो एनएवी पर यूनिट कैसे निकालेंगे? वैसे एनएवी का सिंपल फॉर्मूला है एनएवी पर यूनिट निकालने का, net asset value of mutual fund divide by number of units. और नेट एसेट कैसे निकाली जाएँगी? मार्केट वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी या इन्वेस्टमेंट, कुछ भी लिख लो, प्लस कोई एक्रूड इनकम है तो भी एसेट बन जाएगी। कोई पैसे किसी से मिलने हैं दैट इज कॉल्ड रिसीवेबल, तो वो भी एसेट है। और कोई अदर एसेट भी हो सकती है। और अगर कुछ कैश वैश पड़ा है अदर एसेट में, वैसे वो सब आ ही जाएगा, अलग से लिखने कोई मतलब नहीं बनता। ये सारी एसेट्स की वैल्यू हो गई। इसमें जो लाइबिलिटीज़ है वो माइनस कर लोगे, लाइबिलिटीज़ के नाम पे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हो सकते हैं, किसी को पैसा देना है तो पेबल हो सकता है, या कोई अदर लाइबिलिटी भी हो सकती किसी भी तरीके की। तो आ जाएगी आपकी net asset value of fund. ठीक है, तो वही चीज़ जो थी वो कॉपी पे लिखवा दी है बस, और कुछ नया काम नहीं इसके अंदर। नोट कर डालो बेटा फटाफट। Market value of investment, accrued income, receivable, other assets और लाइबिलिटीज में दो तीन लाइबिलिटीज हो सकती है, माइनस कर दोगे तो आ जाएगी आपकी नेट एसेट वैल्यू।
और क्वेश्चन नंबर वन देखो, एनएवी निकालनी है आपको। साइज ऑफ फंड तीन सौ करोड़ का है, साइज से कोई मतलब नहीं होता, साइज का क्या करना है, साइज का मतलब है कि शुरुआत में कितना लगाया गया था। फेस वैल्यू दस रुपये पर यूनिट है, ठीक है, तो इससे आपका नंबर ऑफ यूनिट अगर नहीं दे रखे होंगे तो निकल जाएगा। इनिशियली तीन सौ करोड़ रुपए आया था। साइज ऑफ फंड का मतलब ऐसा समझो कि जो इन्वेस्टर ने पैसा शुरुआत में दिया था वो टोटल अमाउंट कितना हुआ, उसको बोलते हैं साइज ऑफ फंड। जैसे मान लो दस लोग हैं, एक एक लाख रुपए दें तो फंड का साइज कितना हो गया, दस लाख रुपए। और यू फेस वैल्यू दस रुपए रखी गई तो इसका मतलब इससे तुम्हारे निकल जाएँगे number of unit. Market value of investment कितने की है, तीन सौ साठ करोड़ की है, रिसीवेबल छह करोड़ की है, जुड़ जाएगा, एक्रूड इनकम चार करोड़ की है, ये सब देखो यहाँ जुड़ रहा है। लायबिलिटीज दो करोड़ की है, माइनस हो गया, एक्रूड एक्सपेंसेस एक करोड़ का है, माइनस हो गया। नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दोगे आंसर आ जाएगा। इजी सवाल है, चाहे ऐसे लंबा लंबा करके कर लो चाहे आड़ा बेड़ा करके कर लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, चलो आओ भरो फटाफट, निकालो, कॉपी पे लगा साथ साथ लगाते जाओ। तो मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट जो कि है तीन सौ साठ करोड़ की, प्लस ऐड करोगे रिसीवेबल जो कि छः करोड़ के हैं, प्लस ऐड करोगे एक्रूड इनकम जो कि चार करोड़ का है, टोटल हो गया तीन सौ सत्तर, माइनस करोगे लाइबिलिटीज दो करोड़, माइनस करोगे एक्रूड एक्सपेंसेस जो कि है एक करोड़, तो ये आ जाती है टोटल एनएवी ऑफ फंड जो कि हो रही तीन सौ सड़सठ करोड़ की। डिवाइड करोगे नंबर ऑफ यूनिट से जो कि तीन सौ डिवाइड बाई दस करके आएँगे, यानी कि तीस करोड़, तो ये आ जाएगी आपकी NAV per unit. That is called NAV per unit, जो कि आ रही है बारह रुपये तेईस पैसे के आसपास।
हाँ बेटा हो गया। चलो अगला सवाल पढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू। अब यहाँ हम लोग को रिटर्न निकालने हैं। रिटर्न के लिए जो फॉर्मूला बताया था वही फॉर्मूला है, ठीक है। तो एक फिर से फॉर्मूला देखो। अब एनएवी का आपको रिटर्न अगर निकालना है, ठीक है, म्यूचुअल फंड का, तो वहाँ प्राइस लिखा था एट द एंड, यहाँ बस एनएवी लिखोगे। NAV at the end minus NAV at the beginning. शुरुआत में क्या एनएवी थी जब आपने खरीदा था, और एंड में जब आप बेच रहे हो तो क्या एनएवी, प्लस जो आपको डिस्ट्रीब्यूशन मिले। डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब जो भी डिविडेंड मिला या इंटरेस्ट मिला, उनको डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। डिविडेंड मिला, फिर अगर कोई इंटरेस्ट भी मिल रहा तो वो भी ऐड कर लोगे, तो ये आपके मुनाफे हो गए। ये है कि शेयर रख के जो सेका आपने इतने दिन यूनिट, उसमें क्या बढ़ा, बढ़ोतरी हुई, और ये जो आपको मिल गया वो टोटल कितना पैसा आपने लगाया था, यानी NAV at the beginning into hundred कर देते हो तो आपका रिटर्न निकल के आता है। कौन से खर्चे? ये इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ निकालो, इन्वेस्टर का क्या खर्चा होगा। अगर मान लिया आपने म्यूचुअल फंड में लगाया तो इसमें कौन सा खर्चा हो गया कि तुमने इंटरनेट का देखो, चार बार हम इंटरनेट देखे, आसपास में क्या खर्चा हुआ आपको बताओ। कंपनी अपना प्रॉफिट निकालेगी तो खर्चा निकालेगी म्यूचुअल फंड, लेकिन आपका क्या खर्चा हुआ? आपने तो बीस रुपए में खरीदा था, बाद में पच्चीस, अभी पच्चीस चल रहा, बेचो चाहे ना बेचो, और आज आप चाहना चाहते हो कि इतने दिन रख के हमने क्या कमाई करी, तो आप बोलोगे पांच रुपए दाम बढ़ गए और साल भर में आपको तीन चार रुपए मिले, तो यानी नौ रुपए तुमने कमाए कुल मिला के, जिसमें से चार रुपए रियलाइज आपको मोड में मिल गए हैं और पांच रुपए अनरियलाइज हैं जो अकाउंट में दिख रहे हैं, लेकिन जब बेचोगे तो रियलाइज हो जाएंगे। तो मतलब कमाई आपकी नौ रुपए की हुई और पैसा आपने बीस रुपए लगाया था या पच्चीस लगाया था। डिवाइड कर दोगे इंटू सौ कर दोगे, रिटर्न आ जाएगा। इसको बोलते हैं होल्डिंग पीरियड इन रिटर्न। क्या बोलते हैं?
अब कहोगे होल्डिंग पीरियड रिटर्न क्या होता है? भाई जितने दिन तक आपने इसको होल्ड किया ये उतने दिन का रिटर्न, ठीक है। जितने दिन आपने इसको होल्ड किया, मान लो दो महीने होल्ड किया तो रिटर्न जो आया है वो दो महीने का निकल के आया है। चार महीने होल्ड किया तो रिटर्न वो चार महीने की कमाई निकल के आ रहा है कि चार महीने भैया पैसा लगा के हम पंद्रह परसेंट कमाए। साल भर लगाते तो अलग आता। तो अगर इसको एनुलाइज बनाना होता है, एनुलाइज रिटर्न निकालना होता है, तो ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न जो आया है, होल्डिंग पीरियड रिटर्न, इसको बारह divide by number of month कर लोगे तो एक साल का निकल जाएगा। मान लो होल्डिंग पीरियड आपका तीन महीने है तो जो ऊपर वाले फॉर्मूले से आया वो तीन महीने का है, तो साल भर का करने के लिए क्या करोगे, उसको तीन से डिवाइड करो, बारह से गुणा करो, तो इससे आपका एनुलाइज रिटर्न निकल के आएगा। तो रिटर्न निकालने के दो फॉर्मूले हैं, दोनों फॉर्मूले आप नोट कर लो। डिविडेंड, कैपिटल गेन, इंटरेस्ट कुछ भी हो सब ले लेंगे। तो यहाँ कैपिटल गेन भी लिख लो बेटा, ज़्यादातर सवालों में कैपिटल गेन दे रखा होता है। डिविडेंड, इंटरेस्ट, कैपिटल गेन कुछ भी हो। अब कहोगे कैपिटल गेन क्या मिल रहा है? जब कंपनी अपना कोई शेयर बेचती है म्यूचुअल फंड वाली, तो उसको होते हैं मुनाफे, वो मुनाफा भी कभी-कभी डिस्ट्रीब्यूट कर देती है सबको, कहता है तो इन्हीं लोग का। मान लो कंपनी के पास किसी कंपनी के शेयर थे म्यूचुअल फंड के, इन्फोसिस के शेयर थे, इन्फोसिस के शेयर एक समय आया कि म्यूचुअल फंड कंपनी को लग रहा कि बढ़िया प्राइस चल रहा, बेच डालो। अब बेचे तो मान लो एक करोड़ के थे और डेढ़ करोड़ में बिके, तो पचास लाख का फायदा हुआ कि नहीं हुआ? किस चीज का फायदा? कैपिटल गेन का। तो वो भी डिस्ट्रीब्यूट कर देती लोगों को, जो यूनिट है उसके आधार पर डिस्ट्रीब्यूट कर देती है, क्योंकि सारा पैसा है तो वो म्यूचुअल फंड में जो इन्वेस्टर है उनका, उनके बिहाफ पे एक्ट करने का काम म्यूचुअल फंड कंपनी करती है, क्योंकि लोगों को जानकारी नहीं कहाँ पैसा लगाना है, और म्यूचुअल फंड कंपनी के अंदर जो लोग बैठे हैं वो इसी चीज में खेलते रहते हैं, तो उनको जानकारी होती है। तो आपने कहा था चलो भाई म्यूचुअल फंड में लगा दो, हमको नहीं जानकारी तो इन लोग को है तो सही जगह अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे, और थोड़ा बहुत तो खर्चा पानी ये भी ले लेंगे, उसमें से बाकी जो बचेगा वो हम लोग को मिल जाएगा। इस तरीके से काम होता है। हाँ बेटा नोट कर डाला। होल्डिंग पीरियड इन रिटर्न में से क्या करना है, into twelve divide by month कर देना है, तो आ जाएगा एनुअलाइज रिटर्न। अगर होल्डिंग पीरियड सवाल में नहीं दे रखा होता तो उसको एनुअल मान के ही काम करते हैं। अगर पीरियड सवाल ना बताए तो ये मान के चलो कि एक ही साल का है, तो वह ऊपर वाले फॉर्मूले जो निकल के आएगा वही रिटर्न हो जाएगा, वही होल्डिंग भी हो गया, वही एनुअलाइज भी हो गया।
अब इसको देखने के लिए आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर टू, म्यूचुअल फंड की नेट एसेट वैल्यू पचास है beginning of the year, during the year चार रुपए डिस्ट्रीब्यूट हुए एज अ इनकम डिविडेंड का और तीन रुपए डिस्ट्रीब्यूट हुए एज अ कैपिटल गेन। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, दोनों के सम को हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन इकट्ठा बोल सकते हैं। तो चार और तीन सात। At the end of the year NAV कितनी होगी पचपन। फिर आपको टोटल रिटर्न निकालना है इस साल का। फिर कह रहा है कि यही म्यूचुअल फंड अगले साल में पांच का डिविडेंड देता है, कैपिटल गेन नहीं देता है, एनएवी सेकेंड ईयर के एंड में पचास है, उसका भी आपको रिटर्न बताना है। तो बता देते हैं भाई, ऐसा क्या दिक्कत। ये हो गया आपका टेक्निकली ईयर वन, ये हो गया technically year two. NAV at the beginning यहां है पचास रुपए, यहां आपको डिस्ट्रीब्यूशन हुए हैं चार प्लस तीन यानी कि सात रुपए के, और एनएवी एट द एंड पहले साल के एंड में एनएवी कितनी है पचपन। जो पहले साल के एंड के एनएवी है वही दूसरे साल की ओपनिंग एनएवी हो जाएगी। इतना तुम समझदार है ही हो। दूसरे साल जो डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं वो सिर्फ पांच रुपए के होते हैं और एनएवी दूसरे साल के एंड में कितनी बचती है पचास रुपए बचती। एक ही साल का है तो वही रिटर्न वही एनुअलाइज रिटर्न, सीधा रिटर्न परसेंटेज लिख सकते हो। NAV at the end minus NAV at the beginning plus D मतलब distribution divide by NAV at beginning into सौ। फॉर्मूला लगा लोगे दोनों परसेंटेज निकल जाएंगे। ठीक है, तो पचपन माइनस पचास प्लस सात डिवाइड बाई पचास गुणे सौ, और पचास माइनस पचपन प्लस पाँच डिवाइड बाई पचपन इंटू सौ। तो ये तो जीरो परसेंट हुआ, कुछ कमाई नहीं हुई। और फर्स्ट ईयर में देखो तो पाँच और सात बारह, पचास लगा के बारह कमाए मतलब चौबीस परसेंट रिटर्न। तो ये भी सवाल बड़ा रद्दी टाइप का निकला। हाँ बेटा नोट हो जाए तो बता देना।
क्वेश्चन नंबर तीन अभी कराया जाएगा बाद में, क्वेश्चन नंबर चार पे आना इसको पढ़ने के बाद। हाँ बेटा, चौथा सवाल इजी है, इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वही एनएवी निकालनी पर यूनिट की, फॉर्मूला लगा दो सब निकल जाएगा। मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट जो कि है कितना, 180 लाख। इसके बाद एक्रूड इनकम दे रखी है एक लाख की, रिसीवेबल दे रखे हैं। तरुण बेटा सही से बैठो, थोड़ा एक्टिव मोड में रहो, तुम तो पैसिव मोड में चले गए हो एकदम। जैसे घर पे देखो तो लेट के पढ़ाई नहीं होती, कुछ बच्चे क्या करते हैं लेटे रहते हैं, इसे किताब लॉक खोलें, इसे पढ़ रहे, कभी भी नींद आ सकती, समझ रहे हो। पढ़ाई जो होता है वो टेबल मेज पे होती है, ज्यादा आराम के साथ पढ़ाई करी तो पढ़ाई नहीं हो पाती। एकदम सोफे जैसा गद्दा लगा रखा है, चौरस बैठे हुए हैं, समझ रहे हो, फिर पढ़ाई नहीं हो पाएगी। कष्ट में पढ़ाई होती है। एक स्टूल हो जिसमें पीछे टेक लगाने वाला भी ना हो, तब सही पढ़ाई होगी। एकदम सीधा बैठेगा, आराम से पढ़ेगा। टोटल हो गया एक सौ बयासी, माइनस कर दोगे लायबिलिटीज जो कि पचास हजार की है, यानी पॉइंट फाइव जीरो लैक्स हो गया। या पूरा लिखना चाहो तो आप पूरा लिख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और एक है भैया एक्रूड एक्सपेंसेस, ये भी पॉइंट फाइव जीरो लैक्स के हो गए, यानी टोटल एनएवी आ गई आपकी एक सौ इक्यासी लाख की। डिवाइड कर दो नंबर ऑफ यूनिट्स से, जो कि दे रखे हैं आपके, निकाल सकते हो साइज के हिसाब से। सौ लाख है और एक के फेस वैल्यू दस रुपये है, तो यानी टेक्निकली हो गया दस लाख। ये आ गई आपकी एनएवी पर यूनिट। ये एमसीक्यू वाले सवाल डिस्क्रिप्टिव मोड में आ जाए तीन चार नंबर में ऐसे लिख के चले आओगे, एमसीक्यू में आ जाए गुणा भाग करके निकाल दोगे। अट्ठारह रुपये दस पैसा। यही एमसीक्यू में आता है तो इतना थोड़ा ना लिखना पड़ता कोई तुमको उसको करने में, उसका जस्टिफिकेशन देने में। फिर आदमी ऐसे लिखता है, जानते हो कैसे लिखता है? लिखता है यहाँ एनएवी पर यूनिट ऐसे लिखता है, एक सौ अस्सी प्लस एक प्लस एक माइनस आधा माइनस आधा डिवाइड बाई दस इज इक्वल टू अट्ठारह रुपये दस पैसे। तो अगर एमसीक्यू में आता है तो जस्टिफिकेशन में तुमको इतना लिखना है, इतना लिख लिख के समय बर्बाद ना करना। डिस्क्रिप्टिव में आया तो अपना ऐसे प्रेजेंट करके चले आओ, उसको देखने में अच्छा लगे, थोड़ा लगे कि काम वाम किए हो तीन चार नंबर का। अच्छा। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर। हो गया बेटा, हटाओ उसको। आगे कराएं बेटा। अब इधर देखो, कौन सा म्यूचुअल फंड अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कौन सा बुरा परफॉर्म कर रहा है, म्यूचुअल फंड अच्छा चल रहा है कि शेयर मार्केट अच्छी चल रही है, पैसा तुम्हें कहाँ लगाना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, थ्योरेटिकल नॉलेज यहाँ से मिलेगी। असली म्यूचुअल फंड में कमान लगाना हो पैसा, इसके दिमाग से ना लगाना, इसमें फेल हो जाएगा आदमी, समझ लो। तो यहाँ किताबों की जो बात है, मतलब थ्योरेटिकल नॉलेज इसकी कैसे चलती वो बताई जा रही।
बच्चा सोचता है इसकी नॉलेज से म्यूचुअल फंड में वहाँ कमाने लगेंगे, समझ लो। शेयर मार्केट या म्यूचुअल फंड मार्केट एक जुआ है, यहाँ पे तुम अपने पैसे लगाते हो, कंपनी जैसा परफॉर्म करेगी उसके हिसाब से तुम्हें रिटर्न मिलेगा, समझ रहे हो। यहाँ पे बॉल जो है वो दूसरे के हाथ में रहती है, तुम्हारे हाथ में नहीं है। जैसे लूडो का गेम, लूडो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, समझ रहे हो। लूडो अपने कंट्रोल में नहीं चलता ना, पासा जैसा फेंके पाँच आए, कैरम अपने कंट्रोल में चलता है, वो सही लगता है, समझ रहे हो। लूडो बिल्कुल पसंद नहीं मुझे, कैरम ठीक, क्रिकेट ठीक, अपने कंट्रोल चीजें चलती। क्रिकेट भी थोड़ा अच्छा नहीं लगता, साला बैट्समैन अच्छा कर रहा है, बॉलर पिटवाए दे रहा है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे जो अपने कंट्रोल में चले वही अच्छा है। तो म्यूचुअल फंड है या शेयर मार्केट में पैसा लगाना है, ये टेक्निकली समझो तो जुआ है, बस इसमें क्या होता है थोड़ी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। जुए में पूरा पैसा हार जाते हो, इसमें अगर हारते हो कुछ बच भी जाता है, समझ रहे हो। जुए में डबल हो जाता है, इसमें कुछ जीतते हो तो डबल नहीं होता, थोड़ा बढ़ता है, आठ दस परसेंट पाँच परसेंट। किसमें? म्यूचुअल फंड में हंड्रेड परसेंट रिस्क नहीं होता भाई, रिस्क तो हर जगह है। जुए में हंड्रेड परसेंट का रिस्क है, या तो आएँगे या तो जाएँगे पूरे, जितना लगाया या तो पूरे चले गए या तो कुछ आ गए, समझ लो। म्यूचुअल फंड में क्या है कि हाँ नहीं कुछ है तो पाँच ही छः परसेंट रिटर्न कमा लिया, फिर भी आदमी को दुख होता है, कहता है इससे अच्छा एफडी ना करा देते साल आठ परसेंट मिलता हमको, बात समझ रहे हो। और फिर ये तीन सौ पैंसठ दिन चिंता लगी रहती है कि जो हमने इन्वेस्ट किया वो कहीं घट तो नहीं रहा, बढ़ तो नहीं रहा, घट तो नहीं रहा, बढ़ तो नहीं रहा। एफडी करा दी, सुकून से बैठा तो है कि चाहे घटे बढ़े क्या करना, हमको तो आठ परसेंट मिलना है। तो हर आदमी का अपना प्रोस्पेक्टिव है, जो रिस्क लेना जानता है वो यहाँ लगा देगा, जो और ज़्यादा रिस्क लेना चाहता है वो इक्विटी शेयर में लगा देगा, समझ लो। और ज़्यादा रिस्क लेना चाहता है वो ऑप्शन मार्केट में चला जाएगा, इंटरडे में चला जाएगा। जैसी कैपेबिलिटीज है वैसा वैसा आदमी काम करता है।
थाउजेंड थाउजेंड होता है लैंड और
सेफ तो बहुत कुछ है, सेफ सबसे बढ़िया सेफ है, पैसा अपने सामने रखो, ग्रो होगा। बिजनेस में लगाओ, सामने बैठकर दुकानदारी करो आराम से, पैसा तुम्हारे सामने, सामान तुम्हारे सामने, कोनो रिस्क नहीं। मैनेजर रख दो अपने सामने।
तुम्हें बैठना है, एक मैनेजर अपॉइंट करो, वो बेचेगा तुम्हारा दुकानदार, एक परसेंट कोई रिस्क नहीं है, माल बिका तो पैसा आया। सबसे सेफ है सोने की दुकान खोल दो सोनार की, एक सोने का रेट बढ़ना ही बढ़ना है और माल बिकना ही बिकना है, समझ लो, चाहे जितना महँगा हो जाए तब भी बिकना है। सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट है, इससे सेफ कुछ नहीं हो सकता। ऐसा कहीं <laughs> ऐसा नहीं है। अरे अभी यूपी गवर्नमेंट बंद कर दे, कल से खत्म हो जाएगा खेल, यूपी गवर्नमेंट बंद कर दे। अरे ऐसा
ये बंद हो जाए।
हरियाणा में बंद हुई थी, नहीं बंद हुई थी? अरे अभी किसी स्टेट में बंद है ना, बैन है, गुजरात में बैन है तो अरे कैसे गुजरात में कैसे बंद हो गई फिर? उससे क्या मतलब? अब यहाँ कोई दूसरा गांधी पैदा हो जाए तो क्या बंद हो जाएगी?
सर गुजरात में नॉनवेज इसलिए वहाँ पे आप और नॉनवेज स्पेसिफाइड जगहों पे जाए।
इसका कोई रीजन थोड़ी ना कि नॉनवेज नहीं बिकता तो दारू नहीं बिकेगी, ये रीजन सही नहीं दे पा रहे हो बस।
मतलब एक तरीके से वो कह सकते हैं, इकोनॉमी पर क्या पड़ता है?
अरे ये समझो, इनको बोलते हैं पॉलिटिकल प्रेशर, समझ रहे हो? जहाँ पॉलिटिकल प्रेशर होगा वहाँ गवर्नमेंट को बंद करना पड़ेगा। अभी एक अभियान चला दो लखनऊ के अंदर, पूरा बंद हो जाएगी, लखनऊ में बंद हो जाएगी। कैसे?
इतना रेवेन्यू आता है सर, इतना रेवेन्यू है,
वो बात सही है, लेकिन गवर्नमेंट आ जाए बंद करने में तो क्यों नहीं बंद कर सकती, ये बताओ। फिर बोल तो गुजरात वाले अपना नुकसान नहीं करा रहे हैं बंद करके, फिर उनका कौन सा प्रॉफिट हो जा रहा बताओ तो हमें।
नुकसान करा देती है।
भाई गुजरात गवर्नमेंट का बंद करके क्या प्रॉफिट हो गया? उनका नुकसान नहीं हुआ? बिकती ना तो बिकती ना वहाँ गया, तो मतलब बंद नहीं हुई तुम्हारे कहने के हिसाब से।
आप बॉर्डर वहाँ चले जाओ, खुले आम नहीं मिल रही, लेकिन फिर उसे सब
अरे मिल रही तो उसमें गवर्नमेंट का क्या फायदा हो रहा है? अगर यहाँ से जाके बिक रही तो यूपी का फायदा हो रहा है। फिर वही बात, हम गवर्नमेंट के हिसाब से बात कर रहे हैं।
लेकिन सब
अगर गुजरात ने बंद किया तो उसका नुकसान हो रहा है, ये एक्सेप्ट करो तुम, क्योंकि अगर दूसरे स्टेट से जाके बिक रही है तो जो टैक्सेस वगैरह मिल रहे हैं वो दूसरे स्टेट को मिल रहे हैं, गवर्नमेंट को नहीं मिल रहे हैं। वहाँ के लोग बेच रहे हैं तो मुनाफा वो कमा रहे हैं, गवर्नमेंट को नहीं मिल रहा। इलीगल दुकानदारी हो रही है तो उस पर टैक्स बनने वाला हो रहा है, नुकसान गवर्नमेंट का हो रहा है। तो गवर्नमेंट बंद करती तो नुकसान गवर्नमेंट को होते हैं। अरे ऐसा कैसे गांधी वाला हिसाब किताब है?
ऐसा थोड़ी ना। गवर्नमेंट चाहे तो बंद कर सकती, ना चाहे तो ना बंद करे, समझ लो। बाकी रिस्क तो हर जगह रहता है। अब ऐसा तो दारू में रिस्क नहीं है, दारूबाज आते हैं किसी दिन गोली वोली चला दें, दुकानें लूट के लेके चले गए, गाँव देहात में होता है, कितने तुम्हें केस दिखा दें, रिस्क रहता है। अब पांच पांच हजार की बोतलें, दो बोतल हाथ लगा टूट गए, दस हजार घुस गए आपके। हम लोग की है ना दुकानें, ऐसा थोड़ी ना दुकानें नहीं, रिलेटिव्स की शॉप हैं, मॉडल शॉप्स हैं, देसी दारू ठेके हैं, समझ लो, इंग्लिश वाले हैं, सब हैं। रिस्क हर चीज में रहता है। कोई छोटा व्यापार करोगे उसमें भी रिस्क है, बड़ा करोगे वो भी रिस्क, रिस्क हर जगह इसमें। तो भैया उसी हिसाब से रिटर्न भी तो आते हैं, वो हर चीज में है। कोई ऐसी सीधी चीज नहीं होती कि हाँ डायरेक्टली कर लो अपना फायदा ही फायदा, वरना दुनिया वही कर रही होती ना। तो भाई इतने बड़े हो गए बना के बेच पाओगे, इतनी बड़ी कंपनी बना पाओगे तुम? अरे बेटा तुम अपने हिसाब से सोचो ना। <laughs> अभी वो कह रहा है कैपिटल एक दुकान की लगा नहीं पा रहे, मैन्युफैक्चरर बनने की कोशिश कर रही है। <laughs> हर आदमी को अपनी औकात के हिसाब से सोचना चाहिए, बात समझ लो। जो काम ना कर पाओ उसके बारे में सोचना क्या है। जितनी तुम्हारे पास कैपिटल है या जितना तुम मैच्योर कर सकते हो कैपिटल को, जितना रेस कर सकते हो, उसके हिसाब से सोचो। उतना पैसा तो नहीं है अभी तुम्हारे पास। मैन्युफैक्चरर बनने के लिए खासकर लिकर लिकर का कम से कम पांच हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट है। हाँ तो पांच हजार करोड़ आएंगे कहाँ से? रिटर्न तो इन्वेस्टमेंट करने के बाद जब एक साल रुके रहोगे तब होंगे इन्वेस्ट। पहले दिन की बात करो, अभी जीरो पीरियड में हो, पांच हजार करोड़ लाए कहाँ से ये बताओ तुम। क्या करना पड़ेगा?
बाहर बाहर
अरे विजय माल्या के पास पैसा आया तो तब भागा था, अभी तुम्हारे पास पैसा नहीं, पहले विजय माल्या बनने की कोशिश तो करो, पैसा तो पहले लाए, भागो तब जब पैसा आ जाएगा तुम्हारे पास। अभी तुम्हें जीरो पीरियड पे खड़े हो, वहां से आप सोचो कि आप कैसे क्या करें। दस रुपए तुम्हें कोई ना दे, <laughs> तुम कंपनी बना दो, तुम एक लाख के शेयर नहीं बेच पाओगे।
और तुम नहीं कोई भी बना दे, अगर कोई नई कंपनी बना दे तो इतना इन्वेस्टमेंट थोड़ी ना आ जाएगा। बाई इन्फ्लुएंस के जरिए तुम लाख, दो लाख, दो चार, दस लाख रेस कर लोगे कैपिटल। बात मान लो हम कोई कंपनी बना ले, तुम लोग से कहते बेटा थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट करो, तो दो चार दस हजार बीस हजार तक जितना तुम्हारे पास होगा कैपेबिलिटी उतना इन्वेस्ट कर दोगे। कितने लोग जानने वाले होंगे? सौ लोग, दो सौ लोग, पाँच सौ लोग, हजार लोग, वो सब नहीं कर पाएँगे। कोई कहेगा पैसा नहीं है, कोई कहेगा हम ये कर रहे हैं, कोई कहेगा वो कर रहे हैं। आप समझ रहे हो? फिर कहेगा नई कंपनी पता नहीं चले कि ना चले, फिर शेयर होल्डर जैसी वो बातें करेगा। बात समझ रहे हो कि हमें क्या प्रॉफिट मिलेगा, कैसे चलेगा, कौन डायरेक्टर बनेगा, दुनिया भर के बवाल। तो सब नहीं चल पाता इतना, इतना आसान नहीं होता कंपनी बना के पैसे रेस कर पाना, वरना हर आदमी फिर इंडिविजुअल व्यापार काहे कर रहा होता, कंपनी बना के पैसे रेस करता, उससे व्यापार करता। समझ लो जितने भी व्यापार हैं इंडिया के अंदर ऑलमोस्ट मान के चलो कि पंद्रह परसेंट लोग कंपनी बना के काम कर रहे हैं, बाकी पिचासी परसेंट में बाकी सेक्टर हैं, एच यू एफ है, इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल बहुत है, फोर्टी परसेंट इंडिविजुअल्स हैं। समझ रहे हो? नहीं हम पूरे की बात कर रहे हैं, टाइप ऑफ पर्सन जैसे टैक्स में पढ़ते हो ना इंडिविजुअल एच यू एफ, तो मान के चलो सारे टाइप के पर्सन में केवल पंद्रह ही परसेंट पर्सन ऐसे होंगे जो कंपनी बना के बिजनेस कर रहे हैं, बाकी पिचासी परसेंट में अदर्स आ रहे हैं। क्या बढ़ रहे हैं? अरे तो बंद भी तो हो रही हैं, समझ रहे हो? चार साल बाद कंपनी चलने के बाद बंद हो जाती, और जितनी कंपनियां होंगी मान के चलो बीस परसेंट तो सेल कंपनियां उसमें, बीस परसेंट सब सेल कंपनियां हैं। वही चीजें ना, तो इतना आसान चीज नहीं है पैसा कमाना। कुल मिला घूम फिर के कहानी ये आती है कि पैसा कमाना इतना आसान नहीं है जितना लगता है। किताबी दुनिया अलग चलती, कहीं दो करोड़ के बैलेंस शीट बना रहे हैं, वहाँ आर्टिकलशिप करने जा रहे हो, बीस बीस लाख की टैली कर रहे हो, मिलना क्या साला पंद्रह सौ रुपये तुमको है। <laughs> बात समझ लो, कहीं कहीं वो भी नहीं मिलना, काम वहाँ करोड़ों कर रहे हो तुम, जैसे एक दो करोड़ के बैलेंस शीट बना रहे हो, किसी एक पाँच करोड़, किसी एक I T R file कर रहे हो, ये वो तमाशा चल रहा है। आखिर तुम्हारे हाथ में क्या आता है? दो हजार रुपए। तो किताबों वाली दुनिया है। चलो वापस आ जाओ। तो इसमें क्या है कि अगर तीन चार म्यूचुअल फंड है अपने पास, इधर देखो बेटा, तीन चार म्यूचुअल फंड हैं, तो किसकी परफॉर्मेंस सही चल रही, किसकी परफॉर्मेंस गलत चल रही, उसको कैसे हम लोग वेरीफाई करें, तो उसकी टेक्निक है अलग-अलग। ठीक है, तो यहाँ देखो क्या लिखा है, methods of evaluating the performance of mutual fund. Mutual fund की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करने के क्या-क्या मेथड है। इसके अंदर पहला मेथड है सर्वे।
तो इसमें निकालते हैं हम लोग शार्पे रेशियो। शार्पे रेशियो का फॉर्मूला क्या है? रिटर्न माइनस, अब देखो यहाँ पोर्टफोलियो लिख दिया, पोर्टफोलियो क्या है, म्यूचुअल फंड पढ़ो तो यहाँ म्यूचुअल फंड रहेगा, तो return from mutual fund minus risk free return divide by standard deviation of mutual fund. यही फॉर्मूला पोर्टफोलियो में भी लगेगा, बस वहाँ जो आप रिटर्न लिखोगे, जो रिस्क लिखोगे, वो किसका लिखोगे? पोर्टफोलियो का। फॉर्मूला सेम है, जैसे यहाँ लिख रहे हो एनएवी एट द बिगिनिंग, वहाँ लिखेंगे value of portfolio at the beginning. सारा खेल वैसे ही चलेगा। तो ये म्यूचुअल फंड चैप्टर और पोर्टफोलियो चैप्टर काफी एक दूसरे में मिलते जुलते हैं, काफी फॉर्मूले एक दूसरे जगह भी यूज होंगे। सार्पे, सार्पे, सार्प नहीं, ये क्या डिनोट करता है बता देंगे, ठीक है। इधर देखो, ये है रिस्क रिटर्न। मान लो किसी म्यूचुअल फंड में का पैसा लगाया तुमने दस परसेंट पैसा कमाया, और अगर एफडी में लगाते तो सात परसेंट कमाते। तो म्यूचुअल फंड कंपनी में तुम तीन परसेंट ज्यादा कमा रहे हो, लेकिन एफडी में कोई रिस्क नहीं है, म्यूचुअल फंड कंपनी में रिस्क है। उसी रिस्क को स्टैंडर्ड डेविएशन से डिनोट किया जाता है। तो जो म्यूचुअल फंड कंपनी का रिस्क है उससे डिवाइड कर दोगे। मान लो रिस्क है, सपोज कर लो डेढ़ परसेंट, ये सब परसेंटेज में गिवन होता है। अब आ रहा है यहाँ कितना, दो, तीन डिवाइड बाई डेढ़ करोगे, परसेंटेज परसेंटेज कट जाएगा, कितना रहा दो। ये क्या डिनोट कर रहा है ये समझो। कह रहा हर एक परसेंट रिस्क लेने के बदले में, हर एक परसेंट रिस्क लेने के बदले में रिटर्न मेरा कितने परसेंट से ज्यादा मिल रहा है in compare to risk free return. क्या कह रहा है ये, हर एक परसेंट रिस्क लेने के बदले में रिटर्न में कितनी बढ़ोतरी हो जा रही है रिस्क फ्री रिटर्न से कंपेयर करें तो। तो अब किसी किसी में रिस्क अलग अलग होगा। मान लो दूसरा म्यूचुअल फंड है कि यहाँ ग्यारह परसेंट है, रिस्क फ्री सात है और उसमें यहाँ वन पॉइंट सिक्स का रिस्क है, तो इसका अलग आएगा। जिसका शार्पे रेशियो सबसे तगड़ा हो वो ज्यादा अच्छा है, तो वहाँ एक परसेंट रिस्क के बदले में ज्यादा रिटर्न मिल रहा है। इसको सॉल्व कर दो, कितना आया टू पॉइंट, तो ये अच्छा हो गया, समझ रहे हो। खाली इसको आदमी देखे कि यहाँ भैया तीन परसेंट ज्यादा मिल रहा है, यहाँ चार परसेंट ज्यादा मिल रहा है, तो गलत ट्रैक पे जा रहा है। रिस्क भी देखो, तो जो ये ऊपर जो आ रहा है वो एक्स्ट्रा रिटर्न है, इसको बोलते हैं risk less return, risk less, समझो, या रिस्क लेस ना बोलो, रिस्की रिटर्न बोलो इसको, मतलब रिस्क लेने की वजह से एक्स्ट्रा कितना मिल रहा है और नीचे रिस्क से डिवाइड कर ले रहे हैं, तो रिटर्न आ जाता है एक्स्ट्रा रिटर्न पर one percent of risk, extra return पर वन परसेंट ऑफ रिस्क, जिसका ज्यादा होगा वो जीत जाएगा।
ज़्यादा हमारा उसको
ठीक है, उसमें चार परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है तो रिस्क भी वन पॉइंट सिक्स है, पर परसेंटेज देखो तो टू पॉइंट फाइव है। समझ रहे हो? समझ में आ गया? अभी फॉर्मूला लिखवाते हैं। पगलेट हो गया बिल्कुल। अभी बोला कि ये अच्छा है, क्या सुन रहे हो तुम, कहाँ हो, क्लास में हो कहीं दुनिया में हो? अभी क्या बोले कि ये वाला अच्छा है, तो इसमें देख के नहीं पता चल पा रहा है। और अभी थ्योरी बताई इसकी क्या निकल क्या रहा, उसका मीनिंग क्या, उस मीनिंग से नहीं समझ पा रहा हूँ कि हर एक पर्सन के बदले में जहाँ ज्यादा रिटर्न मिले वो अच्छा है कि जहाँ एक पर्सन के बदले में कम मिले वो अच्छा है।
सर फॉर्मूला में आपकी की जगह आ
अभी हम फॉर्मूला अलग तरीके से लिखेंगे ना, वो फॉर्मूला भूल जाओ। हम फॉर्मूला लिखेंगे return minus risk free return divide by standard deviation, जिसका उसका डालो काम खत्म हो गया। किसी म्यूचुअल फंड का निकालोगे तो रिटर्न म्यूचुअल फंड का लिखना है, नीचे स्टैंडर्ड रिटर्न म्यूचुअल फंड का लिखना है। ए का निकालोगे ए ए का लिखना है, बी का निकालोगे बी बी का लिखना है, किसी पोर्टफोलियो का निकालोगे पोर्टफोलियो का लिखना है, किसी स्टॉक का निकालोगे स्टॉक का लिखना है, किसी डिबेंचर का निकालोगे डिबेंचर का लिखना है। ठीक है, तो फॉर्मूला अलग तरीके से लिखाया जाएगा। जैसे शार्पे रेशियो, रिस्क दो तरीके के होते हैं, एक रिस्क को स्टैंडर्ड डेविएशन से डिनोट किया जाता है और एक रिस्क होता है बीटा से डिनोट किया जाता है उसको। सेम फॉर्मूला है, बस यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन की जगह पे बीटा कर दो, ये बन जाता है तुम्हारा ट्रेनर्स रेशियो। सेम फॉर्मूला है, बस नीचे क्या रहेगा, बीटा। बीटा भी रिस्क होता है और स्टैंडर्ड डेविएशन भी रिस्क होता है। तो बस शार्पे भाई साहब ने क्या किया है कि स्टैंडर्ड डेविएशन को यूज किया है एज अ रिस्क फैक्टर, और ट्रेनर भैया ने क्या किया है, बीटा फैक्टर को यूज किया है एज अ रिस्क फैक्टर। बाकी दोनों का मीनिंग सेम निकल रहा, ठीक है। ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है इसको टेक्निकल भाषा में टोटल रिस्क कहा जाता है, और जो बीटा होता है इसको सिस्टमेटिक रिस्क कहा जाता है। तो ट्रेनर रेशियो क्या है, केवल सिस्टमेटिक रिस्क को कंसीडर करते हैं, टोटल रिस्क को कंसीडर नहीं करते हैं। जबकि ये जो है ये टोटल रिस्क को देखते हैं। ये इन दोनों में मेजर मेजर डिफरेंस है। और एक जनसल अल्फा है, तीसरे बंदे आ जाएँगे, वो तो अलग ही कहानी खेलेंगे, ठीक है। जनसल अल्फा ये तीसरी कहानी करेंगे, तो उसका तीनों, यही तीनों मेजरमेंट यहाँ आपको सीखने हैं। एक और होता है स्टार मॉर्निंग इंडेक्स करके कुछ नाम था उसका, तो वो भी है, आगे चल के अभी आएगा, यहाँ नहीं दे रखा है लेकिन क्वेश्चन में दे दिया उसने, पुराने बुक में भी था। तो हेडिंग डालो बेटा, मेथड्स ऑफ, कॉपी के अंदर हेडिंग डालनी है, methods of evaluating performance of mutual fund.
चाहो तो इसको फ्रेश पन्ने से लिखना, जो स्पेस आपके पास बच जाए वहां और फॉर्मूले दूसरे लिख देंगे, क्या चिंता है। इसमें जितने भी मेथड आएंगे, जो भी चीज निकालोगे वो हमेशा हाइयर बेटर होगी। जिसका हाई आएगा वो अच्छा है। क्या कोई मेथड लग रहा हो, जितने भी मेथड हैं सब हाई वैल्यू को अच्छा बताते हैं। तो एक एक में लिखने से अच्छा ऊपर लिख दें। शार्पे रेशियो में का फॉर्मूला है return minus risk free return divide by standard deviation. Treynor ratio का फॉर्मूला है return minus risk free return divide by theta, मतलब बीटा फैक्टर। तीसरा जेंसेल्फ अल्फा, इसका फॉर्मूला होता है actual return minus C A P M return. हाँ, actual return minus C A P M return, actual return minus C A P M return. इन सब बातों को समझने के लिए एक सवाल देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव, एक चिंतामणि म्यूचुअल फंड है, चिंतामणि म्यूचुअल फंड, जिसमें यील्ड निकल के आता है 3.75 पर यूनिट का। यील्ड का मतलब वही रिटर्न है, यील्ड का मतलब वो जो ऊपर वाली वैल्यू नहीं लिखते हो, NAV at the end minus beginning plus distribution, उसी को यील्ड कहते हैं, रिटर्न कहते हैं। अब टोटल 3.75 की कमाई होगी। ओपनिंग एनएवी कितनी थी? इक्कीस रुपए बीस पैसे, और रिस्क फैक्टर है चिंतामणि फंड का 3.50। हमको निकालना है शार्पे रेशियो और इसको इवेलुएट करना है, लेकिन कंपेयर किससे करना है? सेंसेक्स के साथ। मतलब म्यूचुअल फंड को तीन चार म्यूचुअल फंड तो नहीं रखे हैं आपस में कंपेयर करना, कैसे कंपैरिजन करना वो सवाल बताएगा। कभी सवाल बोलेगा कि म्यूचुअल फंड को आपस में कंपेयर करके आप बताओ, और कभी बोलेगा जो भी म्यूचुअल फंड दे रखे हैं इनको सेंसेक्स के साथ कंपेयर करो। तो यहाँ बोला किसके साथ कंपेयर करना है आपको? सेंसेक्स के साथ। म्यूचुअल फंड का जो निकल के आ रहा है उसको किससे कंपेयर करना है? तो हम सेंसेक्स का भी शार्पे रेशियो निकालेंगे और म्यूचुअल फंड का भी निकालेंगे। जिसका शार्पे रेशियो बेटर आएगा वो अच्छा परफॉर्म करेगा। कभी म्यूचुअल फंड अच्छा परफॉर्म करेगी और कभी सेंसेक्स मतलब मार्केट अच्छा परफॉर्म करेगी। तीन अलग-अलग केसेस में आंसर देना है, तीन म्यूचुअल फंड नहीं है, तीन अलग-अलग केसेस। समझ में आ रही बातें? तो वैसे आंसर टेक्निकली तीन अलग-अलग केस में तीन अलग-अलग आंसर आएँगे। पहले समझ लो फिर छाप लेना। ये केस ए हो गया, ये केस बी हो गया, ये केस सी हो गया। Sharpe ratio of Sensex, Sensex का मतलब मार्केट होता है। फॉर्मूला वही रहेगा। अब आपको मार्केट का निकालना है तो मार्केट का रिटर्न लिखोगे, मार्केट का रिस्क रिटर्न लिखोगे, ठीक है। रिस्क रिटर्न तो सेम ही होता है, और डिवाइड बाई स्टैंडर्ड डेविएशन किसका लिखोगे यहाँ मार्केट का। जब म्यूचुअल फंड का निकालोगे तो वही चीज तुम्हें म्यूचुअल फंड की लिखनी है, इसलिए हमने वहाँ म्यूचुअल फंड नहीं लिखवाया जिससे आपको समझ में आए कि भाई फॉर्मूला तो यही है। तो देखो बेटा, मार्केट का रिटर्न सवाल में दे रखा है, ए केस में है 15, बी केस में है 17, है ना, और सी केस में है कितना, रिस्क फ्री रिटर्न है 5, यहाँ है 4 और यहाँ है 7। और इस केस में स्टैंडर्ड डेविएशन जो मार्केट का है वो 2.75 है, इस केस में 3 है, इस केस में 4 है। सब में परसेंटेज लगा हुआ है, परसेंटेज पहले सब में हटा देते हैं, जब फाइनल आंसर आएगा तो वहाँ भी परसेंटेज नहीं लगाते क्योंकि वो कट जाता है, नीचे वाला परसेंटेज ऊपर वाला परसेंटेज। शार्पे रेशियो कभी परसेंटेज में नहीं आएगा, वो पॉइंट में रहेगा।
3.64, हम्म, तो ऑलमोस्ट ये आ रहा है। फिर शार्पे रेशियो निकालेंगे हम लोग चिंता मनी म्यूचुअल फंड का, और फिर बता पाएँगे कि कौन ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पा रहा है, तो वो आ जाएगा इवैल्यूएशन मेरा। लेकिन आपको रिटर्न निकालना पड़ेगा ऑफ म्यूचुअल फंड का। तो देखो बेटा, तीन पचहत्तर की यील्ड हुई थी, कमाई हुई थी, और पैसा कितना लगाया था हमने, इक्कीस रुपए बीस पैसे, इंटू सौ कर लो, तो 17.69% का क्या हुआ है, रिटर्न आया है। शार्पे रेशियो निकाल सकते हो, रिटर्न हुआ है 17.69 का, रिस्क फ्री रिटर्न इसमें 5 था, और जो स्टैंडर्ड डेविएशन है चिंतामणि का वो हर केस में 3.5, बस रिस्क फ्री रेट तीनों केस में बदल रहा है इसमें। तो ऐसे करके ये तीन अलग-अलग आंसर आ जाएँगे। 3.63 कर लो। तो इवेल्युएशन अगर देखो तो यहाँ पे देखो तो मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो इंग्लिश में लिखा जाता है मार्केट ओवर परफॉर्म्ड। ठीक है, मार्केट क्या रहा है, ओवर या आउट परफॉर्म कर रही है, किससे, म्यूचुअल फंड से, या market perform better than mutual fund, कुछ भी अंग्रेजी में लिख दो, कोई चिंता की बात नहीं है। तो मार्केट हैज आउट परफॉर्म या ओवर परफॉर्म, और यहाँ पे भी यही चीज है, मार्केट ओवर परफॉर्म कर रही है, और यहाँ पे mutual fund has out perform या ओवर परफॉर्म सेंसेक्स। ठीक है, अपने शब्दों में लिख सकते हो कि यहाँ मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही है, यहाँ पे मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही है, तीसरे वाले में लिख सकते हो कि म्यूचुअल फंड अच्छा परफॉर्म कर रही है। शब्द कोई हो उसका भाव देखा जाएगा एग्जाम के अंदर। सही बात बता रहा हूँ तो नंबर मिलेंगे, गलत बात बता रहा हूँ तो नंबर नहीं मिलेंगे। हो गया बेटा, नोट कर डालो फटाफट, और आज के लिए यहीं तक रखते हैं, आगे काम कल कराया जाएगा।